हलो दोस्तों मैं डॉक्टर समा दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग के साथ बात करने वाली हूँ लॉर्ट्सकी ग्लो केयर कोंप्रेक्शन क्रीम के बारे में दोस्तों काफ़ी बैदरीन मैडिसीन होने वाली है आप सभी के लिए तो इस क्रीम के बारे में पूरी बलानों करने करते ह। जोस्तों अगर बात की जाये फियर्णेस की तो ये एक सी चीज है जो अगर आप दिमाग में अपने बेठा लेए अगर मुझे फियर्णेस यानि की फियर्णेस का मतलब होता क्या है तो बाइ बथ आपका अ decreased посмотр तो आपकी इस केंट कालर होता है वो एक से दो टोन तक अच्छे से सुन लीजिए एक से दो टोन तक आप तक गोरे हो सकते हैं लेकिन अगर आप boat यह सोचैंगे कि अगर आप कि आपकी जोard है या फिर एक इ70 म Ex przy przy最近 b 씨 अग्यार आप एकड़ हो जाएंगे एक दम सेstrong ना ना ही कोई ऐसी क्रीम बनी है तो आपको यूट्यूब ऐसे कई वीडियो मिल जाएंगे जिसमें क्लेम किया हो रहता है कि आप एक सबते में गोरे हो जाएंगे अपनी स्कीन को काला से गोरा बना ले या फिर इस तरह की बहुत सारे चैनल है जो अपने चैनल को प्रोमोट करने इस तरह फेक निउस लोगों को देते रहते हैं और साथ इसाथ लोग उनके फसाने में आ भी जाते हैं तो आप इन सब चीजों में ना पढ़िए आप हर तरीके से खुबसूरत है लेकिन अगर बात की जाए कंप्लेक्शन की अगर हमारी जो इसकीन का कलर कोई भी हो लेकिन नियुदे गलीर हो साप सुतरी हो रिंकलस फ्री हो मेलाजमा free हो इससे बहतर इस्कीन क्या हो सकती है तो यहां पर मैं बात करने वाली हूँ uncle काफ़ी ज्यादा दीनों से अगर आप सोच रहे हैं कि मैं एक ऐसी फिरने स्क्रेम लूम जिस जो मेरी स्कीन को 180 टोन तक तक गोरी कर दे या 203 टोन तक गोरी कर दे तो उस कंडिशन में आपके लिए जो क्रीम है काफी बहतरीन होने वाली है आप बहुत सारे ऐसे क्रीम इस्तमाल कर चुके हैं लेकिन अगर आपको कहीं से भी रिस्पॉंस नहीं मिल रहा है तो आप ये लॉर्ट्स की ग्लो केर कॉं क्रीम जरूर इस्तमाल कीजेगा क्योंकि इसमें जो जो इंग्रेडियंट है वो काफी बहतरीन है हमारी स्कीन के जो कलर उसे ब्राइटन करने के लिए लाइटन करने के लिए दोस्तों मैं आपको यहां फिर बता दे रही हूँ अगर आप यह सोचते हैं कि आप एकदम से का हो जाएंगे तो असा कभी नहीं होता है लेकिन जो किस्कीन का अऌट है वह 5-3 ट Wednesday और ज्थीरे गलॉसी हो जाएगी है आप देखेंगे कि जो आपकी स्कीन पहले है और इस क्रीम को इस्तमाल करने के 10 दिन बाद आप जब अपनी स्कीन को मिलाएंगे तो इन दोनों में डिफरेंस आप खुद ही देख पाएंगे काफी बहतरीन क्रीम होने वाली है आप मेल है या फीमेल है इसे कोई भी मतलब नहीं है इसमें जो जो इंग्रेडियन्ट है ये दोनों के लिए सेम वग करता है दोस्तों काफी बहतरीन क्रीम होने वाली है या आप दोनों के लिए इवेन अगर आप टीनेज है उस कंडिशन में भी आप इसे इस्तमाल कर चकते हैं अगर आप कॉलिज गोई गल है उस कंडिशन में भी आप इसे ले सकते हैं सुबह आप इसे लगा के अपनी कॉलेज जाए और रात में वापस से सोने के पहले आप इस क्रीम को अच्छे से अपनी फेस को क्लीन करके लगाना है तो बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से इंग्रेडियेंट है तो जो सबसे पहला इंग्रेडियेंट है दोस्तों वो है हाइडरास्टीज, बेरी-बेरी जैकोफ फॉलियम, अधर इंचर और साथ ही साथ लेडम पॉल लेडम पॉल आप समझ लीजिए जो इसकीन का काला पन होता है यानि कि जो इसकीन पर छोटे-छोटे पैचे सा जाते हैं ब्लैक कलर के उसको रिमूव करने में लेडम पॉल काफी हेलफूल है हाइडरास्टीज जो है वो चमड़े की बीमारी के लिए काफी बेहतरीन तो मैं नीचर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी आप चाहें तो चेक कर सकते हैं इसकी जो क्वांडिटी है वो है 25 ग्राम की अब बहुत करते हैं कि इस मेडिसीन को अपलाई कैसे करना है अपधरी मेडिसीन पर सकते हैं अपलाई जिन करते हैं इवेन अगर आपकी इस में धूप के वज़़े से बिलामेज हो रही है उन सभी कंडीशन में यह क्रीम काफी हेलफूल होने वाली है आपको इस क्रीम को लगाना कैसे है मैं वो बता देती हूं अगर आप सुबह कहीं ओफिस वगरा कॉलेज इवेन अगर आप स्कूल वगरा ओफिस कहीं भी जाती है तो उस कंडीशन में सुबह अपना हाने के Spencer आप इसी स्कीन को लगा सकती है और रात में सोने के पहले अपनी स्कीन को अच्छे से क्लीन करके इसे लगाना है आप इसे लगा कर धूप में भी जा सकते हैं किसी भी तरीकी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है बहुत सारे लोग मुझे कमेंटर फूसते हैं क्या हम इस क्रीम को लगा कर धूप में जा सकते हैं तो आप लॉर्स की ग्लोक हेर क्रीम को लगा कर धूप में जा सकते हैं आपको किसी भी तरीकी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है और आप इसे रात में भी लगा के सोईएगा दोस्तों आपको मेरे वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट जरूर कीजेगा मेरे छोड़ा से इंफॉर्मेशन कैसा लगा है कमेंट में जरूर बताईएगा आप सभी के लिए मैं बहुत ज़ादा महनत करती हूँ